नमस्कार, जोहार। दूरदर्शन झारखंड में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा चौधरी और आप देख रहे हैं रोजगार समाचार। जैसा कि इस कार्यक्रम का नाम है, वैसा ही हमारा उद्देश्य भी है कि हम आप सभी दर्शकों को रोजगार से संबंधित कुछ जानकारियां दें जो केंद्र और राज्य सरकार द्वारा आमंत्रित की जाती है। तो आइए जानते हैं आज की कुछ विज्ञप्तियों के बारे में। आज की पहली विज्ञप्ति है यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग से। यहाँ legal officer, scientific officer, deputy architect, scientific B, junior scientific officer, assistant director of mine safety, administrative officer जैसे पदों पर कुल इकहत्तर भर्तियां जारी की गई है। अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अलग अलग पद के अनुसार रखी गई है। वहीं अभ्यर्थी की आयु सीमा अधिकतम 30, 35, 40 और अंठावन वर्ष अलग अलग पद के लिए तय की गई है। उसी प्रकार वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल सात, आठ, दस और ग्यारह पद अनुसार निर्धारित है। आवेदक 27 जुलाई 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट upsc.gov.in से भी ले सकते हैं। अब जानते हैं आज की दूसरी विज्ञप्ति के बारे में जो PGCIL द्वारा जारी की गई है। PGCIL यानी power grid corporation of India limited, जहां अप्रेंटिस के पद के लिए भर्तियां जारी की गई है, जिसमें अलग अलग रीजन से कुल 1045 पदों की रिक्तियां हैं। आवेदन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता आईटीआई, एमबीए, बीई या बीटेक, बीएमसी पद अनुसार अनिवार्य है। वहीं अभ्यर्थी को आवेदन के लिए कम से कम 18 वर्ष का होना आवश्यक है। वेतनमान 13,500 से 17,500 रुपया निर्धारित है। आवेदन 31 जुलाई 2023 तक किया जा सकता है। अधिक जानकारी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट powergrid.in से भी प्राप्त कर सकते हैं। अब जानते हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा जारी की गई वैकेंसी के बारे में। यहाँ व्यवसाय अनुदेशक के अंतर्गत fitter, welder, mechanic diesel, electrician, electronic mechanic, engineer drawing एवं अन्य पदों के लिए भर्तियां निकाली गई है, जिसमें कुल पदों की संख्या 910 है। वैसे आवेदक जिनके पास संबंधित क्षेत्र में ट्रेड सर्टिफिकेट हो, वे आवेदन कर सकते हैं। बात करें आवेदक की आयु सीमा की तो कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम 37 वर्ष तक के अभ्यर्थी आवेदन के योग्य है। वहीं वेतनमान 9,300 से 34,800 रुपये निर्धारित है।
आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 अगस्त 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी official website btsc.bih.nic.in पर भी विजिट कर सकते हैं। अगली विज्ञप्ति है पेटेंट, डिज़ाइन और ट्रेडमार्क्स महानियंत्रक से। यहाँ पेटेंट और डिज़ाइन परीक्षक ग्रुप ए के लिए भर्तियाँ जारी की गई है, जिसके अंतर्गत जैव प्रौद्योगिकी, जैव रसायन, खाद्य प्रौद्योगिकी, रसायन विज्ञान एवं अन्य पद शामिल है। कुल रिक्त पदों की संख्या पाँच सौ तिरपन है। अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता स्नातक और स्नातकोत्तर पद अनुसार रखी गई है। आयु सीमा 21 से 35 वर्ष तय की गई है। वहीं वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल 10 यानी छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये निर्धारित है। आवेदक 4 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.qcin.org से ले सकते हैं। अगली विज्ञप्ति की बात करते हैं जो CSL द्वारा जारी की गई है। CSL यानी कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। यहाँ वर्कमैन के अंतर्गत फैब्रिकेशन असिस्टेंट और आउटफिट असिस्टेंट की भर्तियों के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है, जिसमें कुल 300 पदों पर रिक्तियां हैं। इसमें आवेदन के लिए आवेदक की शैक्षणिक योग्यता आईटीआई होनी चाहिए और इसके साथ ही कुछ वर्षों का अनुभव भी संबंधित क्षेत्र में होना आवश्यक है। आयु सीमा की बात करें तो अधिकतम 30 वर्ष तक के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। वहीं वेतनमान पहले वर्ष के लिए तेईस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति माह निर्धारित है। इसमें आवेदन करने की अंतिम तिथि 28 जुलाई 2023 तक रखी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी official website Cochin shipyard dot in पर विजिट कर सकते हैं। अब जानते हैं NPCIL द्वारा जारी की गई विज्ञप्ति के बारे में। NPCIL यानी nuclear power corporation of India limited. यहाँ ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है, जिसमें कुल 107 भर्तियां जारी की गई है। वैसे आवेदक जिन्होंने संबंधित ट्रेड में आईटीआई पास किया हो वे आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के लिए आयु सीमा 14 से 24 वर्ष तय की गई है। वेतनमान एक साल के आईटीआई कोर्स पर सात हज़ार सात सौ रुपये और दो साल के आईटीआई कोर्स पर आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये अभ्यर्थियों के लिए निर्धारित है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 11 अगस्त 2023 है। अधिक जानकारी इसकी official website npcil.nic.in से प्राप्त कर सकते हैं।
आज की आखिरी विज्ञप्ति है आरपीएससी से। आरपीएससी यानी राजस्थान लोक सेवा आयोग, यहाँ कनिष्ठ विधि अधिकारी के पद के लिए आवेदन किया जा सकता है, जिसमें कुल पदों की संख्या 140 है। बात करें आवेदन के लिए अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो कानून में स्नातक डिग्री होना आवश्यक है। वहीं आयु सीमा कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष रखी गई है। वेतनमान पे लेवल 10 के अनुसार निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 9 अगस्त 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी official website rpsc.rajasthan.gov.in से ले सकते हैं। ये थी वैकेंसी से जुड़ी कुछ जानकारियाँ जो केंद्र और राज्य सरकार ने आमंत्रित की है। आशा करती हूँ ये जानकारियाँ आपके काम आएगी। ऐसे ही अन्य जानकारियों के लिए देखते रहे रोजगार समाचार। साथ ही कोई विचार आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel DD Jharkhand को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके कमेंट सेक्शन में जाकर आप अपने विचारों को लिख सकते हैं। वैकेंसी से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका रोजगार समाचार भी पढ़ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।